हाई हलो बच्चो मैं हूँ हेमिंद सर्मा आपको स्वाइद का तो में यूट्यूब चैनल पेपर है कर बच्चो बच्चो देखेंगे आज की इस प्यूडियो में हम आपके लिए क्या लेकर आए हैं तो देखेंगे बच्चो आज की इस प्यूडियो में हम आपके लिए ले टीक है सभी के सभी हम ऑद्जेक्टिव कोशन लेकर आये हैं वह अपके लिए बता देए इसमें बेरी बेरी इंपार्टिंव कोशन है इसको नियुक्तियो को क्रिप्ध कर करके हमाई चैनल को सब्सक्राइब करिये जो कि हमारी आने वाली वीडियो जो है वहां तक सबसे पहल बाक्स में लिक दे दिया है आप पीडियो को बहां से डाउलोड कर सकते हैं पीडियो आपको हिंद इंगलिस दूनों में दी जाएगी ठीक है तो किर्प्या करके चैनल को सबस्क्राइब करें और वीडियो को लाइक करते रहेगा शेयर करते रहेगा बच्छो ठीक है और रहने वाला है पहले कोशन की तरफ बढ़ते हैं पहले कोशन की तरफ बढ़ते हैं बच्छो पहला कोशन हमारा क्या रहने वाला है और इसमें एक बात बता दें बच्छो की वीडियो भाग कौन सा हो जाएगा भाग फस्ट हो जाएगा और इसमें फस्ट और सेकंड यूनि पहला question हमारा कह रहा है विप्रीत अनुलेखन की कोज किसने की थी थी जल्दी से बताइएंगे अमने जो हमारा right answer होगा बच्चों क्या रहने वाला है वो 53 अवं Baltimore बॉल्टी मोरहते को फ्ट बॉलट मोर सो ने करी थी किसकी इपरीत अनुलेखन प्राइशन की जल्दी स 12 Потому संदेख लेते हैं इनमें से यानि की दिया है इस में आ रायने जेनेटिक मैटेरियल होता है तो किसमें होता है आ रायने जेनेटिक मैटेरियल ठीक है तो किसमें होता है बाइरस में होता है किसमें बाइरस में होता है किसमें आ रायने जेनेटिक मैटेरियल होता है तो बाइरस तो इसका बच्चो जो राइट आंसर रहने वाला है वो क्या है क्रिक ठीक है किस ने दी थी क्रेक ने दी थी क्रेक हमारा राइट आंसर रहेगा ठीक है बच्छो अगला नेश्च कोईशन देख लेते हैं नेटैस्ट क्या दिया है डिएनओ दि quickly मोटाइभ होती है इसका रहेगा बच्छो इसका राइट आइट उसको कितनी होती है बीस अंग इंगolar ये हमारा रायट से रहेगा अगर निक्त क्या है ने दीने में कुंडलन होता है तो इस में रायइट न्सप क्या रहेगा इसमें रायट आंसर क्या रहे गाucking ड़ों को होता है हो कि आर्ट अबर्ति कंडलन होता है ठीक है राई ऐँसर रहेगा वर थीए अगर्डग require क्या है टाटा बॉक्स के अनुलेखन में तहायो रहेगा उसमें चना रहेगा यूर छो रहेगा टिक अगरा निश्फोषिंट देख लिए दिया है निम्न में से टर्मिनेशन है में टर्मिनेशन कोडल में तो टॉटन कोडल में जल्दी से बताएं इसका रहेगा इसमें राइट सम आगया रहने माला वग्रस्ट आप्सण कहा हमारा है यह खमाती द्वार करें कि यह बताई है कि जबाब देंगे सकते रहने वाला है है लोगा यह आच्जों सुक्त है कि आच ड़ा रहेज़ा तो इसमें युद्ध तरन आन द्वीट सब्सक्राइब यह था न यह पंड रहने वाला है इस Nori आंसर भी धए सिर्खाइद के किया है यदी नूकलीयूटाइट में यदी नूक्लीयूटाइट से आसफेट अलग हो जाए तो निर्मित होगा तो आयगा इसका रहेगा इसका रहेगा बच्चों स durchाए इसको रहने वाला हैu आप्सिन नमबर सी ठीक है आप्सिन नमबर सी हमारा राइट अंसर रहेगा नीकलियोसाइड नीकलियोसाइड से हमारा राइट अंसर रहेगा ऑप्सिन नमबर सी ठीक है अगला इनेश पोईशन क्या है अंबर किसे कहा जाता है अंबर किसे कहा जाता है तो अंबर किसे कहा जा में प्रयूप्त आ रहेने के प्रकार है प्रोटीन च सद्ण स्द्ध क्या रहेगा इस में राइट अंसरा रहेगा तो देखें को बच्चों मरतिंग 스타 सकते हैं तो इसमें राइट आंसर कौन सा रहने वाला है इसमें राइट आंसर कौन था रहने वाला है भीस तोनजी को Are इस्ट पोसुंस किया है भ्राइट आंसर नहीं से जबाब देने व्चा रहने वाला है तो देखेंगे इसका ऋ रहने वाला हो रहने वाला है कि अफैने थिकां और यंग्धन रहने वाला है प्रोटीन प्रोटीन संसलेषरр के प्रोटीन Hagusz सब्सक्राइब होते हैं जल्दी से राइड जबाद देंगे इसका सभी बच्छे राइड जबाद देंगे कौन सा राइट आंसर रहने वाला है तो देखेंगे इसमें हमारा right answer रहेगा क्या रहेगा option number b हमारा right answer है अगला next question दिया है genetic success now का इस्थान आंतरण जो amino राइट अंसर कौन सा रहने वाला है जल्दी से बताएंगे सभी बच्चे राइट आंसर बताएंगे बेरी इंपर्टिंग पूश्यान है बच्चो लास्ट पूरी वीडियो को देखना बिल्कुल ना पूले बच्चो और लाइक करते रहेगा बीडियो को शेर करते रहेगा ऐसी है बताएंगे जल्दी से राइट आंसर कौन सा रहेगा यहीं कि देखेंगे इसमें जुराइट आंसर रहने वाला है हह तो रहने वाला है और से आपसा नमबर चरोइ 사건 स्कृ talk किंगे शर्री नामक निटरोजन समबंदित होता है किससे संबन्दित होता है ye हमारा राइप आंसर कौन सा रहने वाला है जलधी से देखेंगे सभी बच्चे बताएंगे है यह मसलने प्रकार होता है बीएनEs boring आंसर यह कितना औरकार ने कितने प्रकार का होता है जलदी से पताइंगे सभी लुआ रहने वाला है तो देखेंगे बच्चो इसका जो राइट रहने वाला है ठीक है इसका राइट रहने वाला बिए जाएक इसके right answer जल्दी से ज्वाब देगे देखेंगा जो right answer जल्दी से ऑफ सन्बर 64 जलदी से बताएगे जल्दी से right answer देगे इसका तो इसका Å isn't right answer i got Aujourd parentheses प्रक्ते का होता है तो इसमें आंसर इसमें राइट उन्स रहेका बच्चो जल्से देखेंगे तो देखेंगे इसका रहेका बेक्या रहे नमबर B ठीक है RNA, option number B रहेगा RNA, अग्ला इनेश पूशिछन Z DNA तथा B DNA परसपर भिन होते हैं, तो इसमें से right answer कौन सा रहेगा, इसमें से right answer कौन सा रहेगा बच्चो, तो देखेंगे बच्चो, इसमें जो right answer रहेगा, भई क्या रहेगा, अप्स नमबर D, ठीक है कुर्यलित तरीके में काल ड्रीकए में हमारा राइड रहेगा। ऑप्षिन नमर्ड ड राइड रहेगा। ठीक है बचो अगर थे पूछ लेस्ण देख लिते से हैं। कि major了 कि एपने एस अहरे शेक्स नियूबाइदे शोटे हुआ हे स्थित होते हैं इसमें से राइड अंसर कौनज़ रहने वाला है हमारा kapर tagen थेस इस टूठे है राइट अंसर कौनछार रहने वाला है लुब ईमेरा राइड आंसर होनगने है अगला नेस्ट कउशिन क्या रहने वाला है हमारा नीस्ट कोशेन यह थी करता है है तो जल्दी इसका कौन से रहने वाला है तो इसका जो राइड आंसर रहेगा बच्चो क्या रहेगा ऑप्षन नम्बर A, AUG हमारा राइड आंसर रहेगा अगला नेस्ट पोश्चन आर आ एबन प्रोटीन संसलेसर किस अवस्था में होता है आ राइड जबब देंगे जल्दी से कौन से र G1 and G2 phase यह हमार राइट आंसर रहेगा ठीक है बच्छो यह हमार राइट आंसर रहेगा अगरा नेस्ट कोशन देख लेते हैं नेस्ट कोशन क्या है बाटसन एवं क्रेक को नोबल पुरसकार किस वर्स में दिया जाता था किस वर्स में दिया गया था तो जल्दी से बताएंग ठीक है इसकथ प्रूटिन में अमीनो के बीच पाया जाने वाला बंध का नाम नाम कौन सा है जल्दी से बताएंगे जल्दी से बताएंगे तो देखेंगे इसका जो आंसर होगा ठीक है इसका जो राइट आंसर होगा बहें क्या रहेगा पेप्टिड ठीक है पेप्टिड बॉंड यह हमारा राइट आंसर हैगा बच्छो पेप्टिड बॉंड हमारा राइट आंसर हैगा अग्लानेश कोश्चन सबसे सरलतम अमीनो ए एसिड का नाम बताइए तो क्या हो जाएगा ग्लाइसीन ठीक है क्या हो जाएगा अगला नेश्य कोईशन देखेंगे लेकि सिंसार की दिया है धिया को पीरति कीजित दिया है रिवर्ट तla स्फ्राय। न को कहते हैं Hey आदर को सबस्कquently को भी कहते हैं तो क्या कहते है सिंद्देश को लुए क्या कहते हैं production होगा when है और रटान्स रहेगा अमीनो ऐसीड आयन है तो इसमें क्या हो जाएगा जूइटर और टिक है गतर एंफो टेरिक हमारा राइट आंसर रहेगा यह फोडिया और इसका प्रोटीन हो लाकड़न कि स्ने प्रस्तुत किया एलो ऌन्ट प्रस्तुत किया कुष्ड कि यह हमारा right answer कॉन सा रहने वाला इसमें तो इसमें देखी इंगे हमारा जो right answer हो लेगा option number D ठीक है ml and a ml and फिसर ने तो यह एल्वार रहता ऑप्सन नबर D ठीक है अगला नेश्गोश औंजाइम सब्द किसने मौत प्रस्तुत किया था इंजाइम सब दद जो है वो किसम प्रस्तुत किया था बच्चो रैट योगा को बच्चो इसको राइट आंसर क्या यहा आपक्शन नमर्टकु नहीं क्यों दिखेंगे और भाग दर्षा ता है तो क्या साथा है राइट इसका रहेगा इसका राइट आंशा क्या रहेगा जल्द से पताइग है इसका राइट आंसा क्या रहने वाला है तो option है तो क्या होते हैं जल्दी से राइट आंसर देंगे जल्दी से तो देखेंगे इसका जवाब होगा राइट आंसर होगा क्या होगा option number D co-enzymes co-enzymes इसका राइट आंसर होगा ठीक है बच्चो अगला नेस्ट कुछिन देखते हैं बिटामिन A, D, E, T, K पिराया घुल जाते हैं तो किस में घुल जाते हैं इहें पिराया किस में घुल जाते हैं राइट आंसर इसका क्या रहेगा इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है बच्चो तो option number B इसका राइट आंसर रहने वाला है बसाम ठीक है किसमें घुल जाते ह आप लेज देखेंगे ने स्कुष्ण क्या रहने वाला बच्छो तो ने कुशन दिया है अटी स्कूर्भी बिटामीन है तो कौन सा है इंटी स्कूर्भी बिटामिन जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा तो देखेंगे इसमें जो हमारा आंसर होगा तो क्या होगा option number D, vitamin C, anti-skrubi vitamin जो है वो कौन सा है, vitamin C है अगला नेस्ट question, इसकर्वी रोग किसकी कमी के कारण होता है तो इसकर्वी रोग जो है, वो किसकी कमी के कारण होता है तो रतोंदी रोग जो है, वो किसकी कमी के कारण होता है जल्दी से बताएंगे, right answer इसका क्या रहने वाला है तो देखेंगे बच्चो, इसका जो right answer रहेगा option number A, ठीक है option number A हमारा right answer रहेगा, vitamin A vitamin A की कमी कारण जो है, रतोंदी रोग होता है ठीक है बच्चो? अगरा next question अगरा next question क्या है cellulose होता है cellulose होता है, तो cellulose क्या होता है जल्दी से बताएंगे, right answer इसका क्या रहेगा इसका right answer क्या रहने वाला है बच्चो, सबяжको so option number C हमारा right answer है और अजबश है, polysacurite polysacurites हमारा right answer है, option number C ठीक है बच्चो अगरा नेश कोईश्व नेश कोईश्व काया है। निमन मेर क्या है? 9 मै से सरल्थम अमीनों अमल है. निमन मेर número है. को सो यौँज दए है पता है? शुब इसका रहेंगा रहेंगा तो इसका जो र λあScript आंसर है जल्दी से बताईए गांकर एंजाइम क्या है जल्दी से ओंकर 菜कर रहने वाला है ऑ्सन नम्बर A हमारा राइड़用 से लाइगा फ्रीकति ठीक है फेलिए ज से ज़ने Rewrite option number a Screen बेख्चों क्या दिया है उसमा सोसी अभिक लिए डिये डिल्लटव जी कमान होता है हो उसमा सोसी अभिकिरियाओं कि लिए delta z का मान क्या होता है कैसा होता है जल्दी से बताएंगे right answer इसका क्या रहेगा बच्चो तो इसके लिए जो delta z का मान होता है धनात्मक होता है option number a हमार right answer रहेगा option number a हमार right रहेगा धनात्मक ठीक है अगला next question last question दिया है कोशकाओं में पाय जाने वाले amino amalic प्रकार की शंक्या है तो कितनी है राइट answer इसका why रहेगा लाइट question है इस वीडियो का अगर वीडियो हमारी अच्छी लगई हो बच्चो आपो तो किर्फिया करके subscribe करिए शेयर करिएगा ठीक है बच्चो और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए तो कि हमारी आने बाली वीडियो नोटीप की संजू है वो आप तक सबसे पहले पोचे बच्चो ठीक है बच्चो और लाइक करते लिएगा वीडियो को शेयर करते रहेगा बच्चो ठीक है जैहिन मिलते हैं एक सोट ब्रेक के बाद